दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप boat rockerz 333 ANC जो नेक बैंड है उसमें dual pairing को कैसे यूज कर सकते हैं। Dual pairing क्या होता है कि आपके आपका नेक बैंड जो है वो दो फोन से आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप इसमें गाना बजा, आप कान में नेक बैंड अपना लगाए होंगे, आप अगर इसमें गाना बजाएंगे तो इसका आवाज आएगी, इससे फोन कनेक्ट होगा। अगर आप दूसरे फोन में भी गाना बजाएंगे तो इसका बंद हो जाएगा, उसमें का आवाज आपको इसमें सुनाई पड़ने लगेगी, समझ गया। तो दोनों डिवाइस में एक साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसको कैसे यूज करेंगे, इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आप अपने नेक बैंड को ऑन कर लीजिए। ये बटन दबाइए तीन सेकंड तक, ओके, और तीन सेकंड तक दबाएंगे जब बटन तो ये ऑन हो जाएगा। अब आपको एक फोन अपना कोई भी ले लेना है, ठीक है। उसमें आपको अपना ब्लूटूथ पे टैप करना है। ब्लूटूथ अगर बंद है तो इसको ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद पेयर न्यू डिवाइस पे क्लिक करना है, तो आपको ये नेक बैंड का नाम दिखा देगा। आप इस पे क्लिक करिए और क्लिक करेंगे जब आप तो यहाँ पे ये कनेक्ट हो जाएगा इस टाइप से, ओके। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे ब्लूटूथ बंद कर देना है, ठीक है। और अब आपको ले लेना है दूसरा फोन। दूसरा फोन आपको वही ब्लूटूथ पे टैप करना है और सिंपली ब्लूटूथ अगर बंद है तो इसको ओपन करना है ब्लूटूथ को। और ब्लूटूथ को ऑन करने के बाद अवेलेबल डिवाइसेस में उसी का नाम दिखाएगा नेक बैंड का, आप उस पर क्लिक करिए। यहाँ पे पेयर कर लीजिए, इसको पेयर दिखाएगा, पेयर पे क्लिक करिए तो ये यहाँ पे पेयर हो जाएगा। अब आप इसमें भी सिंपली ब्लूटूथ ऑन कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, ओके। यहाँ पे हमने ब्लूटूथ ऑन किया, यहाँ पे कनेक्टिंग दिखा रहा है और ये यहाँ पे कनेक्ट हो गया। एट the same time आप यहाँ पर देख सकते हैं दोनों फोन्स में कनेक्ट हो गया। अब जिस यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं, ये देखिए इसमें भी कनेक्टेड है, इसमें भी कनेक्टेड है। अब हम जिसमें भी, अगर इसमें हम गाना बजाएंगे तो हमको इसमें का सुनाई पड़ेगा। एट the same time अगर मान लेते हैं हमने इसमें गाना बजा दिया तो इसमें का बंद हो जाएगा, इसमें सुनाई पड़ेगा। तो इस टाइप से आप अपने रॉकर्स 333 ANC में dual pairing का यूज कर सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।